नमस्कार कैपिटल टीवी देख रहें आप और मैं हूँ आपके साथ श्रीयाराच लोकसभाज चुनाओं से पहले यूपी में सवाजबादी पार्टी कुनबे में राजनीती गर्मा गई है जहां आजम खा की जिद के आगे सपा पार्टी को जुकना परा और आजम खा के बरे नेता का टिकट काटकर अखलेश रियादम में रुची वीरा को उमिद्वार बना दिया है बता दे कि समाजबादी पार्टी ने मुरादा बाद की लोकसभा सीट से पहले इस बरे नेता को उमिद्वार बनाया था तो चलिए आपको बताते हैं आखिर पूरा माजरा क् देखिए यह हमारी खास रुबोर्ट प्रतिकिरिया दी है सोसल मीडिया साइट एक्स पे अस दुद्दीन ओविशी ने लिखा डॉक्टर साहब मैंने आपसे कहा था कि आपके नेता अखलेश यादव आपको भी फर्म नहीं देंगे आपने मेरी बातों पे यकीन नहीं किया हमारी गुपतुगु के दौरान इम पानी कुरवान करते रहें ये अकलियतों की सियासी नुमाइंदगी को खत्म करने की एक शाजिस है लेकिन इंसा अल्ला हम ऐसा नहीं होने देंगे अबिसी ने अस्टी हसन के टिकट कटने पर ये टिपनी सपानेता की एक प्रतिकिरिया पे दी हसन ने कहा था कि जब को मैदान में उतारने का फैसला किया है और पार्टी अध्यक्ष ने मुझे पत्र भी भेजा है तो ये असपस्ट था कि मुझे सिंबल नहीं मिलेगा हसन ने कहा कि पार्टी के उमिदवार के लिए मुरादाबाद में प्रचार नहीं करूंगा मेरा प्रचार करना उन लोग टीम पे कबजा कर लिया ताकि मैं उनसे न मिल सकूँ बतादे कि मुरादा बाद से मौझूदा सांसद स्टी हसन को अब अपना नावंकन वापस लेना पर रहा है खबरों की मा ने तो अकलेश यादब पे आजम खां का दवाब था इसलिए उन्होंने सीट से स्टी हसन का टिकट काट दिया और रुची वीरा को इस सीट से उमिदवार बनाया गया है यानि कुल मिलाकर आजम खां के कहने पे ही अकलेश यादब ने मुरादा बाद लोकसवा सीट के लिए रुची वीरा को उमिदवार खोशित कर दिया है इस बाद से नाराज स्टी हसन ने कहा कि वो समाजवादी पार्टी के उमिदवार नहीं होंगे और अपना पर्चा वापस ले लेंगे स्कॉर में फिलाल के लिए इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहें कैपिटल टीवी उतर प्रदेश नमस्कार